EPFO पिछली कंपनी का पैसा नई कंपनी के ईपीएफ अकाउंट में कैसे ट्रांसफर करें, जान लीजिए तरीका। EPFO की तरफ से अकाउंट का पैसा ट्रांसफर करने की सुविधा ऑनलाइन भी दी जाती है। ऐसे में आप इस काम को घर पर बैठे-बैठे कर सकते हैं। यहाँ जानिए इसका प्रोसेस। प्राइवेट सेक्टर में नौकरी करने वाले लोग समय-समय पर ग्रोथ के लिहाज से नौकरी बदलते रहते हैं। नौकरी बदलने के साथ ईपीएफ का नया अकाउंट भी खुल जाता है। इन अकाउंट को एक साथ मर्ज करना होता है, तभी आपकी नौकरी की अवधि का पूरा पैसा एक साथ एक अकाउंट में दिखेगा। लेकिन कई बार लोगों को इसके बारे में नहीं पता होता। उन्हें लगता है कि अगर यूएएन नंबर एक है तो ईपीएफ अकाउंट भी एक ही होगा। इस गलतफहमी में एक यूएएन के अंतर्गत कई ईपीएफ अकाउंट इकट्ठे होते चले जाते हैं। अगर आपको भी अब तक ये गलतफहमी थी तो अब इसे खत्म करें और ईपीएफ के दूसरे अकाउंट्स के पैसों को एक ही अकाउंट में ट्रांसफर कर लें। ऐसा करना कोई मुश्किल काम नहीं है। EPFO की तरफ से अकाउंट का पैसा ट्रांसफर करने की सुविधा ऑनलाइन भी दी जाती है। ऐसे में आप इस काम को घर पर बैठे-बैठे कर सकते हैं। यहाँ जानिए इसका प्रोसेस। ऑनलाइन ईपीएफ ट्रांसफर करने का तरीका, how to transfer EPF online process. Account का पैसा ट्रांसफर करने के लिए सबसे पहले आपको EPFO की वेबसाइट यूनिफाइड पोर्टल में dot F India dot gov dot in पर जाना होगा। यहाँ user name, UAN number, password और कैप्चा डालने के बाद लॉग इन करें। साइन इन करने के बाद आपके सामने एक पेज खुलेगा जिस पर ऊपर की ओर ऑनलाइन सर्विसेज लिखा होगा। इस पर क्लिक करिए। इनमें one member one EPF account transfer request के लिंक पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद आपके सामने जो पेज खुलेगा उसमें आपकी पर्सनल जानकारी दी होगी, उसे चेक कर लें। इसके बाद आपको अपना वह PF अकाउंट नंबर सेलेक्ट करना होता है जिसका पैसा आप दूसरे अकाउंट में ट्रांसफर करना चाहते हैं। इसके बाद गेट ओटीपी के बटन पर क्लिक कर दीजिए। ओटीपी आपके आधार से लिंक मोबाइल नंबर पर भेजा जाएगा। ओटीपी आने के बाद उसे दर्ज कीजिए और सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। ओटीपी एंटर करने के बाद आपकी कंपनी को ऑनलाइन मनी ट्रांसफर प्रोसेस का रिक्वेस्ट चला जाएगा। अगले तीन दिन में यह प्रोसेस पूरा होगा। पहले कंपनी इसे ट्रांसफर करेगी, फिर EPFO का फील्ड ऑफिसर इसे वेरीफाई करेगा। फिर आपको पुरानी और नई नौकरी की डिटेल्स के साथ फॉर्म तेरह भरना होता है।
भरे हुए फॉर्म को पीडीएफ फॉर्मेट में प्रिंट निकालें। साइन करके इसे अटेस्ट करें। इसके बाद फॉर्म को उस कंपनी के पास जमा कर दीजिए जिस वाले PF अकाउंट में आपको पैसा ट्रांसफर लेना है। कंपनी या संस्थान आपके ईपीएफ ट्रांसफर रिक्वेस्ट को डिजिटल रूप से अप्रूव कर देते हैं। इसके बाद पिछले ईपीएफ के पैसे को वर्तमान कंपनी वाले नए ईपीएफ खाते में ट्रांसफर कर दिया जाता है। ट्रांसफर रिक्वेस्ट पूरी हुई या नहीं, इसके लिए आप स्टेटस को ट्रैक क्लेम स्टेटस में ट्रैक कर सकते हैं।